Shahid Kapoor को bollywood का सबसे टैलेंटेड अभिनेता माना जाता है। उन्होंने अपने करियर के दौरान एक से भागकर एक सुपरहिट फिल्में की हैं। यही वजह है कि आज वो इंडस्ट्री के सुपरस्टार बन गए हैं। दरअसल Shahid Kapoor को एक्टिंग विरासत में मिली। उनके पिता पंकज कपूर इंडस्ट्री के मशहूर अभिनेता रह चुके हैं, लेकिन शाहिद ने अपनी मेहनत और टैलेंट के दम पर अपना नाम बनाया है। Shahid Kapoor इंडस्ट्री के रोमांटिक अभिनेता रहे हैं। इस तरह उनका नाम bollywood की कई अभिनेत्रियों के साथ भी जुड़ा, जिसमें सबसे बड़ा नाम करीना कपूर का है। बताया जाता है कि दोनों सीरियस रिलेशनशिप में थे, यहां तक कि दोनों का एक एमएमएस भी लीक हो गया था। लेकिन सबसे दिलचस्प बात यह है कि उन्होंने किसी bollywood एक्ट्रेस से नहीं बल्कि दिल्ली की Mira Rajput से शादी की है। दोस्तों, आपको बता दें कि Shahid Kapoor और Mira Rajput की अरेंज मैरिज हुई थी। बताया जाता है कि जब शाहिद मीरा से मिलने उनके घर गए तो घंटों तक बातें करते रहे। इसके बाद ही दोनों ने शादी करने का फैसला किया। Shahid Kapoor और Mira Rajput पहली मुलाकात में ही एक दूसरे से पसंद करने लगे थे, जिस कारण इन्होंने शादी करने में ज्यादा देरी नहीं की। कुछ ही मुलाकातों के बाद दोनों ने शादी के बंधन में बंधने के फैसला कर लिया। शाहिद मीरा को उनके घर पर देखने गए थे, तब मीरा को, को लगा कि यह रिश्ता ईशान के लिए आया है, क्योंकि शाहिद तो उनसे काफी बड़े हैं। Shahid Kapoor ने 7 जुलाई 2015 को दिल्ली की सबसे खूबसूरत लड़की Mira Rajput से शादी की। लेकिन इस शादी की एक दिलचस्प बात यह भी है कि शाहिद अपनी पत्नी मीरा से करीब 15 साल बड़े हैं। शादी के वक्त मीरा की उम्र महज 20 साल थी, जबकि शादी के दिन शाहिद की उम्र करीब 35 साल थी। यही वजह है कि ये शादी सुर्खियों में है। Mira Rajput ने हाल ही में अपनी एक थ्रोबैक फोटो शेयर की है। इस फोटो में उन्होंने नीले रंग की टी शर्ट और सफेद पायजामा पहना हुआ है। सोशल मीडिया पर इस फोटो को लेकर दावा किया जा रहा है कि यह फोटो तब की है जब Shahid Kapoor की पहली फिल्म ‘इश्क-विश्क’ रिलीज हुई थी। बता दें, Shahid Kapoor ने साल 2003 में फिल्म ‘इश्क-विश्क’ के साथ मुख्य अभिनेता के रूप में अपनी शुरुआत की और अपनी पहली फिल्म के बाद रातों रात स्टार बन गए, जिसके बाद उन्होंने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। कपल किसी भी बात को लेकर आपस में भिड़ सकते हैं और bollywood स्टार Shahid Kapoor ने इसे तब पुख्ता किया जब उन्होंने साझा किया कि वह और उनकी पत्नी Mira Rajput kapoor पंखे की स्पीड को लेकर लड़ते हैं। शाहिद हाल ही में लोकप्रिय chat show Koffee with Karan season 7 के 8वें एपिसोड में कियारा आडवाणी के साथ दिखाई दिए। शो के प्रतिष्ठित रैपिड फायर राउंड के दौरान शाहिद ने कहा कि वो और मीरा हर रात पंखे की स्पीड को लेकर लड़ते हैं। मीरा के बारे में बात करते हुए Shahid Kapoor ने स्पष्ट रूप से व्यक्त किया कि कैसे उनकी पत्नी उनके साथ हुई सबसे अच्छी चीज है। मीरा मेरे जीवन में बहुत कुछ लाती है, वह मुझे संतुलित करती है, वह मुझे सामान्य महसूस कराती है। हमारे दो सुंदर बच्चे हैं और जीवन अच्छा लगता है। ऐसे और अपडेट के लिए और हमारी चैनल के साथ जुड़ने के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए।